आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन है, pipe A and B can fill a tank in 8 hours and 12 hours respectively. Pipe A किसी टैंक को 8 आवर्स में भर सकता है और बी 12 आवर्स में भर सकता है। C is an outlet pipe. C outlet pipe है, यानी इससे उस टैंक को फिल नहीं किया जा रहा। उस टैंक में जो भी लिक्विड है उससे बाहर निकालने के लिए सी का यूज होगा, क्योंकि ये outlet pipe है। इट मीन्स सी का यूज ये है कि वो इस टैंक को खाली करता है। When all the three are open together, जब तीनों ही खोल दिए जाएं ए, बी और C, the tank is filled in 13 and one by three hours. तो टैंक जो है वो 13 and one by three hours में भरता है। हमें बताना है C alone can empty the full tank in. C अकेले इस टैंक को कितने टाइम में खाली कर देगा। तो इस तरह के केस में 1 अपॉन टोटल टाइम, यानी कि अगर कई सारे पाइप अलग-अलग उनकी टाइमिंग पता हो हमें, किसी टैंक को फिल कर रहे हो और फिर सब एक साथ खोल दिए जाएं तो टोटल टाइम कितना होगा, उसके लिए 1 upon total time equal to होता है 1 upon time taken by pipe A plus 1 upon time taken by pipe 2 plus 1 upon time taken by pipe 3 plus 1 upon time taken by pipe 4, और इस तरह से जितने भी पाइप हों सबको 1 अपॉन करके उनकी टाइमिंग को लिखते जाते हैं। अब यहाँ पे तीन ही हैं तो 1 अपॉन टोटल टाइम यहाँ के लिए 1 upon time taken by A plus 1 upon time taken by B. इसके बाद से सी आउटलेट है, यानी ये खाली कर रहा है, तो ये फिल नहीं कर रहा है, इसलिए इसका जो इफेक्ट है वो निगेटिव है, इसलिए यहाँ पे प्लस की जगह माइनस का साइन 1 अपॉन सी। आगे और पाइप होते तो हम और भी लिखते, पर अब यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा क्योंकि तीन ही है। 1 upon total time, total time हमें दिया हुआ 13 एंड वन बाई थ्री, रख देते हैं वैल्यू को, तो 13 and one by three, one upon thirteen and one by three equal to 1 upon A. A के लिए टाइमिंग है 8 और बी के लिए है 12, तो ये 8 और ये 12 माइनस 1 अपॉन सी, सी का तो हमें पता ही लगाना है। अब ये 13 एंड वन बाई थ्री, थ्री से 13 में मल्टीप्लाई होगा 39 प्लस 1 40, ये 3 ऊपर चला जाएगा, यानी 3 अपॉन फोर्टी इक्वल टू 1 अपॉन एट और 1 अपॉन ट्वेल्व, एट और 12 इनका जो एलसीएम होगा वो 24, 8 से इसमें डिवाइड करेंगे तो 3 और 3 से 1 में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये 3 ही रहेगा, प्लस 12 से डिवाइड करेंगे तो 2, 2 से 1 में मल्टीप्लाई होगा तो ये 2 रहेगा, माइनस 1 अपॉन सी।
तो three upon forty equal to five upon twenty four minus one upon C. C की वैल्यू को हमें फाइंड आउट करना है, इसको इस तरफ ले जाते हैं तो ये प्लस में वन अपॉन सी हो जाएगा, इसे इधर ले आते हैं तो five upon twenty four minus three upon forty. Twenty four और फोर्टी इसका जो एलसीएम होगा वन ट्वेंटी होगा, तो one upon C equal to one twenty, twenty four से वन ट्वेंटी में डिवाइड करेंगे तो फाइव आएगा, फाइव से फाइव में मल्टीप्लाई होगा तो ट्वेंटी फाइव माइनस फोर्टी से वन ट्वेंटी में डिवाइड करेंगे तो थ्री आएगा, थ्री से थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे nine, twenty five minus nine sixteen और ये नीचे वन ट्वेंटी, तो अभी ये फोर से डिवाइड हो जाएगा तो ये फोर और नीचे थर्टी, अभी ये टू से और डिवाइड हो जाएगा तो ये हो जाएगा टू अपॉन फिफ्टीन। तो ये वन अपॉन सी की वैल्यू है, यानी कि time taken by C equal to, अब ये भी इनवर्स हो जाएगा fifteen upon two equal to seven and half hours. तो ये हमारा आंसर है final. Seven and half hours में सी अकेले उस टैंक को खाली कर देगा। ऑप्शन अगर देखें तो सेकेंड ऑप्शन करेक्ट है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।